दोस्तों, Boat की एक और Smartwatch फाइनली इंडिया में लॉन्च होने जा रही है, जिसका नाम है Boat Xtend Call Plus. यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो Smartwatch है अमेजॉन पर लिस्ट हो चुकी है और ये जो Smartwatch है इंडिया में एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में लॉन्च होने वाली है और ट्वेल्थ मई को ये जो Smartwatch है अमेजॉन पर लॉन्च हो जाएगी। तो ये जो Smartwatch है, इस Smartwatch में कौन-कौन से फीचर्स दिए गए हैं और आपको यह Smartwatch परचेस करना चाहिए कि नहीं, इस वीडियो में हम आपको इसी Smartwatch से जुड़ी हर एक यूज़फुल जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चलिए अब बात करते हैं इस Smartwatch के फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो Smartwatch है देखने में कुछ इस तरीके की लगती है। यहाँ पर देखा जाए तो इस Smartwatch का लुक जो है काफ़ी सही लग रहा है। एंड फीचर्स की बात की जाए तो इस Smartwatch में आपको 1.91 इंच की डिस्प्ले जो है देखने को मिलने वाली है, जो कि काफ़ी सही लग रही है। एंड एचडी डिस्प्ले का सपोर्ट जो है आपको इस Smartwatch में देखने को मिलने वाला है। एंड यहाँ पर बात की जाए कि इस Smartwatch में और कौन-कौन से फीचर्स दिए गए हैं, तो इस Smartwatch में आपको सिंगल चिप ब्लूटूथ कॉलिंग का सपोर्ट भी दिया गया है, जिसका यूज़ करके आप इस Smartwatch के जरिए ही किसी से कॉल पर बात कर सकते हो। एंड इस Smartwatch में आपको heart rate sensor, S P O two sensor and blood oxygen level monitoring sensor जो है दिया गया है, जिसका यूज़ करके आप ब्लड ऑक्सीजन लेवल को जो है मॉनिटर कर सकते हो। एंड यहाँ पर और दूसरे फीचर्स की बात की जाए तो इस Smartwatch में आपको और भी काफ़ी सारे फीचर्स जो है देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फीचर्स जो है इस Smartwatch में देखने को मिलने वाले हैं। एंड यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा इस Smartwatch में आपको boAt signature audio E N X technology का सपोर्ट भी इस Smartwatch में देखने को मिलने वाला है, जिसका मतलब यह है कि आपको इस Smartwatch में साउंड क्वालिटी का एक्सपीरियंस जो है काफ़ी अच्छा देखने को मिलने वाला है। एंड यहाँ पर दोस्तों और दूसरे फीचर्स की बात की जाए तो इस Smartwatch में आपको 100 प्लस वॉच फेसेस देखने को मिलने वाले हैं, जिनका यूज़ करके आप डिस्प्ले को जो है कस्टमाइज़ कर सकते हो। एंड इस, इस हेल्थ की बात की जाए तो इस Smartwatch में आपको 100 प्लस स्पोर्ट मोड भी देखने को मिलने वाले हैं। एंड बैटरी बैकअप की बात की जाए तो इस Smartwatch को फुल चार्ज करके आप आराम से कम से कम 10 दिनों तक इस्तेमाल कर पाओगे। और ब्लूटूथ, ब्लूटूथ कॉलिंग का यूज़ करते हो तो आप कम से कम इस Smartwatch का फुल चार्ज करके कम से कम 2 दिन तक इस्तेमाल कर सकते हो। और इस Smartwatch को I P six eight dust sweat and splash resistant का सपोर्ट जो है दिया गया है, यानी कि इस Smartwatch में अगर पानी चली चला जाता है या फिर धूल वगैरह चला जाता है तो ये जो Smartwatch है जल्दी से ख़राब नहीं होगी। ठीक है, तो दोस्तों ये या, यह थे इस Smartwatch के फीचर्स। आपको इस Smartwatch के फीचर्स कैसे लगे कमेंट करके बताइए। और देखा जाए तो इस Smartwatch को जिस प्राइस पॉइंट के साथ लॉन्च किया जा रहा है उस प्राइस पॉइंट के हिसाब से इस Smartwatch में काफ़ी अच्छे फीचर्स जो है देखने को मिलने वाले हैं। तो अगर आप इस Smartwatch को परचेस करने के बारे में सोच रहे हो तो आप आराम से इस Smartwatch को जो है परचेस कर सकते हो। एंड इस Smartwatch से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट करके पूछ लेना, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही यूज़फुल वीडियो हमेशा देखने को मिलते रहे। तो ये था इस वीडियो में, मिलते किसी नए वीडियो में।